नमसकार दोस्तों, मैं आपका दोस्त आपका होश्ट अदनान सर, जैसा कि दोस्तों, आप सभी को पता है, कि जब हमारे देश में अंग्रेजों का रूल था, तो उन लोगों ने हमारे देश में एक कानुन बनाया था, जिसका नाम था इंडिन पिनल कोड, और इसी के साथ साथ आपका Criminal Procedure Code और साथ साथ आपका दोस्तो Indian Evidence Act लेकिन 2014 के बाद जब मोधी सरकार आया हमारे भारत में मतलब कि जब मोधी गवर्मेंट बना तो गवर्मेंट ने काफी सारे चीजों में चेंजेस किया और अभी रिसेंट में ही अगर हम बात करेंगे तो हमारे देश में IPC की कई सारे सेक्षन को रिपलेस करके वहाँ पर जो नया नाम जोड़ा गया भारतिय नियाय सनीता जो हमारे स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा भारतिय नियाय सनीता 2023 और बेसिकली दोस्तों हमारे देश में यह इंप्लिमेंट हुआ ठीक आपका जुलाई के मन्त में फस्ट जुलाई से अब आज के इस वीडियो के माध्धम से हम लोग यह देखेंगे कि आखिर जो भारतिय नियाय सनीता 2023 का जो आया हुआ है और फाइनली जुलाई में जो इंप्लिमेंट हुआ इसके रिगार्डिंग एक इंपॉर्टेंट सेक्षन है जिसका नाम है सेक्षन 69 और यह काफी कॉंट्रवर्सल भी कह सकते हैं और इसी के साथ साथ यह भी कह सकते हैं दोस्तों कि इसका क्या इसके बाद हमारे स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा एंबर हर्ड और उसके साथ आपका जॉनी डैप जॉनी डैप और एंबर हर्ड बेसिकली सेक्षन 69 में कुछ चीजों को लिखा गया है यहां पर गवर्मेंट का जो मंसा था वो बेसिकली वोमेंस को प्रोटेक्शन कर बेसिकली आपका क्या हो सकता है कि वहां से मिस्यूज भी हो सकता है दोस्तों आप लोग याद होगा कि जॉनी डैप और एंबर हर्ड जब दोनों वाइफ थे और फिर बाद में जा करके जब दोनों के relationship में कुछ न कुछ issue हुआ होगा basically तो यह काफी lime light बन चुका था और फिर बाद में जो है Amber Heard ने जॉनी डैप के ओपर में sexual harassment का case किया था दोस्तों first of all और यहां से बहुत ही चर्चित था यह वाला particular जो case नॉर्मली हुआ था आपका जॉनी डैप और एंबर हर्ट का इसी के रिगार्डिंग जो particular भारत में भी जो कानून मना section 69 के according तो यहां पर एक चीज important है कि अगर माल लिजिए कि कोई अगर दो विक्ती है as for example एक लड़का और इसके बगल में एक लड़की है अगर यह दोनों को थोड़ा समझिएगा एक लड़का एक लड़की दोनों मान लीजिए relationship में हैं अब यह relation जैसे आगे चला और मान लीजिए लड़कों ने लड़का ने हैं ऐसा कहा लड़की से कि हम तुम से शादी करें और साथ साथ जब कुछ दिन अगर हो गया तो फिर वो बोला गया कि मैं तुम ही से शादी करूंगा जो नॉर्मल बोला जाता है अब इसको देखकर के लड़की थोड़ा खुश हो गई और साथ साथ आपका वो भी यह सपना देखने लगी कि हमको अपना से शादी करने वाले हैं अब जैसे यह सेक्श्वल इंट्रकोर्स हुआ कुछी दिन के बाद फिर क्या हुआ ललका जो है ललकी से ब्रेक अप कर लिया एक तो नॉर्मल यह स्टोरी चलता है कि इंसिडेंट चलता है तो गवर्मेंट का में जो मनसा था ना सेक्शन 69 आइड क कुछ कर सकता है जूटा वादा जूटी बाते मैरिजस का फॉल्स प्रॉमिसेस इन सब चीजों के लेके कर सकता है और बदले में सेक्श्वल इंट्रकोर्स हो जाता है लड़की का कंसेंट ले लेता है उसके मन से मान के चलिए तो वहाँ पर अभी राइट नौ जो सजा को पराक्षा हो जाएगा लड़के कह सकते हैं किहां आपका गलती रहता है यूँक्टे दोनों तो इनसानी है और अगार रेलेशन्सिप में अगद आ है तो यहां हो छिएила लड़के के लिए implement हो रहा है लेकिन अगर हम बात करें लड़की के side से मान लीजे ऐसा हुआ कि दोनों relation में है as for example और यहां पर लड़का ने भी वादा किया कि शादी करना है और लड़की ने भी कहा हा मुझे करना है और फिरफाद में ऐसा हुआ कि लड़की जो है इस particular प्रॉमिसेस किया शादी करने का और फिर उसी बीच में अगर sexual intercourse हो जाता है दोनों के बीच में तो यहां पर लड़की उसके खिलाव section 69 के according उसके खिलाब जो है यह केस जो है दर्ज करा सकती है first of all दोस्तों इसके साथ साथ इसी लौ में एक चीज और लिखा गया था जो म मैं इसे jobs देने का हो सकता है promotions का हो सकता है लेकिन इसके consent में क्या करना है sexual intercourse करना है अब हम आते हैं कि जो हमारे भारत या world में कह सकते हैं कि relationship का जो types होता है अलग-अलग वो basically क्या है दोस्तों अब हमारे इस particular infographics में आप देख सकते हैं कि पहला एक ऐसा relationship होता है जो lust का होता है lust that is called कि बस जो है एक दुसरे का जो है साथ रहना sexual intercourse करना और फिर अलग हो जाना मतलब उसमें no emotion कुछ ऐसा कुछ नहीं है यहां सब सब लिखा हो अभी है कि बस physical contact बनाना है देन इसके बाद फिर एक दुसरे का जरुरत पुरा हो गया देन इसके बाद दन फाइनल इसके मान लिजे दो लोग relationship है और कभी मान लिजे अगर लडाय जगला हो गया तो लड़की का एक best friend आता है जो उसको कंधा देता है है यह याद होगा आप लोगों को तो यह वाला emotional affair about danger है तीसरा अगर हम बात करेंगी जो रिवेंज लेने वाला होता है काफी बार आप सुने हों उसको फिर वो साथ रखा relationship में फिर उससे बदल ले लिया तो यह अलग-अलग type का जो भी relationship है इसमें सबसे popular अगर हम बात करेंगे तो यह body and soulful affair है और last आपका financial भी एक relationship होता है दोस्तों first of all यह तो basically एक type हो गया relationship का लेकिन मेरा जो वीडियो का जो main मुद्दा है वो यह है section section 69 हाला कि IPC जो section था उसमें भी 375 था और 90 था बट उसमें एक चीज यह था 375 में कि अगर कोई ऐसा कर रहा है अपने identity को चुपा करके तो वहाँ पर उसके खिलाब case बन सकता है लेकिन यहाँ पर साफ सब क्या कहा गया है कि अगर false promises हुआ और उसके साथ intercourse हो गया बाद में ब्रेकप हो जाता है जैसे जॉनी डैप के case में हुआ था याद होगा आप लोगों को तो यहां पर आपको दस साल का जेल और सासत फाइन भी हो सकता है आई होप दोस्तों यह section 69 जो ब्रेकप के concern में हैं आपको clear हुआ होगा मैं आपका दोस्तर आपका host अद्दाज सर तैंक सो मच जाहें दोस्तों